हलो दोस्तों मैं सवरों मलिक आप सभी का टोपिक इस्टेडी में सौगत करता हूँ दोस्तों ना टोपिक इस्टेडी is a part of an academic group चले स्टार्ट करते हैं आज के live test को देखे दोस्तों आज संडे है और जैसे आप सभी को पता है कि संडे को मैं लेके आता हूँ आपके लिए current affair का live test जितने भी student अभी इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरा end दख देखेगा और अपना score इसी वीडियो के नीचे comment box में जरूर बता के जाएगा कि आज आपने कितना score किया है इन सभी questions को try करके ठीक है और आज थोड़ा late हो गया है test बट इसका जो daily का time है यानि कि Monday to Sunday जो एक class चलती है आपकी ये रात के 9 बज़े होती है तो ये time आप note कर लिजे और इस test को daily लगाना है start कर दीजे देखे आज के test को start करने से पहले मैं आपको कल के test से एक question पूछूँगा जिसका answer आप सभी को नीचे comment box में बताना होगा question है असो के सिलाले को को पढ़ने वाला पर्थम अंग्रेज कोन था तो अगर आपने कल की वीडियो नहीं देखिया तो देख लेना उसमें से ये question मैंने पूछा है चले फिर start करते हैं आज के test को यहाँ पर पहला question आ रहा है एक तिवस्य किर्केट में दोरा सतक लगाने वाला सबसी युवा बल्लेवाज कोन बन गया है तो guys इसका सही answer क्या रहेगा बिल्कुल यससवी जैसवाल इसका सही answer रहेगा यानि कि option D is the right answer देखिए यससवी जैसवाल मुंबई से हैं और इन्होंने विजय हजारे ट्रोफिय में जारकंड के विरूद यह दोरा सतक लगाया है तो बस आपको इतना और याद रखना है जो मैंने यह extra बताया है ठीक है चले नेक्स्ट हमारा कोशन आ रहे है उडिसा का पहला रोबोट सेफ रेस तारा किस सहर में खोला गया गाइस इसका सही answer रहेगा पुनेसवार यानि कि option C is the right answer देखिए जो भी questions आपको आते हैं उनका answer आप नीचे comment box में बताते रहेगा और वीडियो पसंद आये तो लाइक कर देना और share एक बार कर दीजे बहुत ही कम student जुड़े हैं तो एक बार share कर दीजे अपने सभी group में अपने सभी दोस्तों के साथ में ताकि कुछ और नए student हमारे साथ में जोइन कर ले ठीक है guys चले next question हमारा आ रहे है हाल ही में किस देश ने safe under 15 महिला championship जीत ली है guys इसका सही answer क्या रहने वाला है बिल्कुल भारत is the return answer यानि कि option ace का सही उतर रहेगा और इसका आयोजन बुटान में किया गया था ठीक है तो आपको याद रखना है safe under 15 महिला championship का जो आयोजन है वो कहां पे हुआ था बुटान में किया गया था final में भारत ने बांगलदेश को हराया था तो ये भी आपका आद रखना है ठीक है तो ये आपका आद रखना है चले guys next हमारा question आते हैं अंतरास्टिय मुंद्रा कोस IMF के अनुसार चालू वित्यवर्स में भारत की GDP वरदिदर कितने परतिसत रहेगी according to IMF what percentage of India's GDP rate will be in financial year 20 तो ये आपको बताने guys बिल्कुल सही 6.1 परतिसत याने की option B is the right answer ठीक है IMF का मतलब क्या है दोस्तो International Monetary Fund और इसका मुख्याल लगा है Washington D.C. में बिल्कुल guys इसका सही आंसर यह रहेगा ठीक है next हमारा question आ रहा है किस bank ने FD Health नामक नई scheme नई fixed deposit जो scheme है launch की है FD यानि की fixed deposit ये किस ने launch की है किस bank ने की है तो guys इसका सही आंसर रहेगा ICICI bank यानि की option D is the right answer ठीक है तो आप समझ गयोंगे चलिए next हमारा question आ रहा है भारत किस वर्स Interpol महासबा की मेजबानी करेगा बिल्कुर से दोस्तो 2022 में तो इसका सही answer option B रहेगा और देखे इस सम्मझ में ग्रह मंतरी अमिसा ने अगस्त महीने में एक प्रस्ताव रखा था तो ये आपको याद रखना है guys ठीक है next हमारा question पे जाने से पहले guys मैं आपको बता दूँ कि railway की त्यारी आप घर पे बैठके कर सकते हैं bank की त्यारी आप घर पे बैठके कर सकते हैं SSC की त्यारी आप घर पे बैठके कर सकते हैं बस आपको एक चीज याद रखनी है किसी भी exam की त्यारी कर सकते हैं Unacademy आपके साथ है, Unacademy के बहुत सारे courses आपके साथ है और हजारों teacher आपके साथ है Unacademy का एक app आता है Learning app, उसको आप डाउनलोड कर लेजिए जैसे आप उसको डाउनलोड कर लेंगे उसमें आप अपनी mail आइडिया phone number भरके आप login कर लेंगे उसके बाद आपके तीन लाइने आती है आपे, कोने में, ठीक है न? उन पे click करके अपना goal select कर लें जैसे मैंने railway select किया और get subscription पे click कर दिया, फिर उसके बाद 3 या 6 मन्त का plan choose करिए और उसके बाद next आप जाएंगे इस पे, ठीक है? और अभी topic study कोड apply मत करिए, क्योंकि apply नहीं होगा इससे discount नहीं मिलेगा अगर मिल भी जाते हैं तो फिर सारे courses नहीं मिल पाएंगे तो आपको क्या करना है? आपको code use करना है, सोरा बिलेविन S-A-U-R-A-B-H ठीक है? 1-1 ये code आपको use करना है, apply के button पे क्लिक करना है, तो आपका जैसे 2000 course है, 800 में आपको मिल जाएगा इतना आप कर लेंगे, तो आपको course मिल जाएगा, और जिससे आप अच्छे तरीके से अपनी त्यारी कर सकते हैं, ठीक है? तो अभी join कर लेना, बहुत सारे student वहाँ पे join कर चुके हैं, बहुत सारे student मेर से पढ़ भी रहें, और भी बहुत सारे teacher से वहाँ पढ़ रहें, वहाँ पे आपको India की जो best faculty है, किसी भी exam के लिए, अगर railway की में बात करूँ, तो railway के सारे wifi के teachers वहाँ पे available हैं, ठीक है, और जितने भी और अच्छे teachers हैं India में, वो भी सारे वहाँ पे आपको मिल जाएंगे, बट आपको उसके लिए enroll करके ही देखना पड़ेगा, और आप किसी भी teacher से पढ़ सकते हो, unlimited पढ़ सकते हो, class अगर मिस हो जाती है recorded video देख सकते हो, pedia play सकते हो test series लगा सकते हो, तो unlimited benefit है, जिनका आप सोची नहीं सकते कि यार, यह चीज़े भी मिल सकते हो, ज्यादा cost भी नहीं है इसकी, ठीक है question number 7 है, दोस्तो, हाल ही में ठीक है भाई, आपको याद रखना है दोस्तो जो चीज़े मैंने बताईए, code एक बड़ पिर से बता देतो, saurabh11, तो saurabh11, आपको code यूज़ करना है, ठीक है next हमारे हाल ही में, शुरूई लीली, उत्सब की स्राज्य में मनाय गया, तो दोस्तो, यह उत्सब मनाय गया, मनीपुर में, तो सही answer इस करेगा, option A, और इस उत्सब में, विबिन समुदाये द्वारा, लोग की, तथा लोग नत्या को प्रस्तुतिया दी जाती है, ठीक है, चले, next हमारा question आ रहा है, Forbes की सरवधिक कमाई करने वाली, करने वाली महिला खिलाडी की, सूची में, सिर्ष पर कोन है, यानि कि सिरेना विलियम इसका सही आंसर है गाईस, यानि कि option P is the right answer और इस सूची में, भारत की PV सिंदु तेरवे स्थान पर आती है तो देखे, PV सिंदु का भी स्थान आपको याद रखना है 13 नंबर पर आती है, PV सिंदु ठीक है गाईस, तो ये बहुत इंपोटेंट है, याद रखेगा next हमारा question आ रहा है 17 October से भारत और कीज़ देश के बीच Eastern Bridge 5th सिंदु अभ्याद सुरू हुआ बिल्कुर से दोस्तो ओमान और भारत के बीच में हुआ है तो इसका सही आंसर हैगा option B और यह अभ्याद दोनों देशों की वायू सेनाओं के बीच 17 October से 26 October तक चलने वाला है ठीक है पैर दोस्तो ये आपको याद रखना है next हमारा question आता है हाल ही में किस मार्ग का नाम बदलकर सिरी गुरू नानक देव जी मार्ग कर दिया गया दोस्तो इसका सही आंसर हैगा NH703AA याने की option आप करेगा right answer D तो ये आपको लगाना है देखे NH703AA पंजाब में है जो की कपूर्थला से तरन तक जाता है कहां से कहां तक जाता है कपूर्थला से तरन तक जाता है चलिए दोस्तो next हम question पर आ जाते हैं भारत की सबसे लंबी सुरंग चेनानी नासीर का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा गाईस इसका सही आंसर रहने वाला है बिलकूर डाक्टर शाम परसाद मुकर जी एने की option D is the right answer चेनानी नासीर जो सुरंग है वो जम्मू कस्मीर में है और इसकी लंबाई 9.2 km के दोस्तों त्यान से सुनिएगा चेनानी नासीर जो सुरंग है यह जम्मू कस्मीर में है और इसकी लंबाई जो है वो 9.2 km है ठीक है पर दोस्तों next हमारा question आ रहा है हल ही में जारी global hunger index 2019 में भारत कौन से इस्थान पर है ठीक है तो hunger index 2019 में आपको भारत का इस्थान बताना है दोस्तों और इसका सही answer हैगा बिल्कुल भारत का इस्थान आता है 102 यानि की option c is the right answer और देखिया अकर मैं बात करूँ पहले स्थान पर कौन सा है तो बिल्कुल बेलारूस जो है वो पहले स्थान पर है ठीक है तो यह आपको याद रखना है दोस्तों भारत का इस्थान 102 आया है question number 30 ने किस formula one driver ने Japanese index sorry grand peak 2019 जीत ली है यह आपको बताना है किस formula one driver ने Japanese grand prix 2019 जीत ली है तो इसका सही आंसर है बिल्कुल वाल्टेरी बोटास यानि की option B is the right answer वाल्टेरी बोटास is the right answer वाल्टेरी बोटास जो है वो कहां से है फिल्लेंड से है और यह Mercedes के driver है तो कहीं बार यह भी पूछ ले आता है कि कौन सी car के यह driver है तो यह आपको आदखना है भारत का पहला garbage factory की सहर में खोला गया बिल्कुल दोस्तों अंभी का पूर इसका सही answer रहेगा यानि की option D is the right answer और देखें दोस्तों अंभी का पूर पढ़ता है 36 गड़ में तो यह भी आपको याद रखना है ठीक है तो confused नहीं हो है next हमारा question है हाल ही में किस राज्य की विदान सबब परिसद को समाप्त कर दिया गया तो यह तो आप सभी बता सकते हैं तो यह जो विदान सबब परिसद समाप्त है जम्मू कस्मिर में है तो इसका सही answer option D रहेगा इस तरह वर्तमान में सिर्फ 6 राज्यों में विदान परिसद रह गई है दोस्तों कहा कहा पर है तो एक तो है आंदर परदेश में एक बिहार में एक करनाटक में एक महरास्ट में एक तिलंगना में और एक उत्तर परदेश में पहले जम्मू का स्विर में भी होती थी अब वो समाप्त कर दी गई है नेक्स्ट हमारा कुशन है देश के अगले मुख्यने अदिस के लिए किसके नाम की अनुसंसा की गई है यानि किसके नाम की रिकमेंडेशन दी गई है तो यह आपको बताना है बिल्कुर से ही दोस्तों इसका सही आंसर एगा सरद अर्विंद बोबडे यानि की ओप्शन डी इस दा राइट आंसर ठीक है गईज और जस्टिस रंजन गो गई जो है उस 17 नौमबर 2019 को जो है उनका कारेकाल समाप्त हो जाएगा कब 17 नौमबर 2019 को ठीक है पहर दोस्तों नेक्स्ट हमारा कोशन आता है कि किस देश ने दुनिया का पहला AI विश्विदल इस्थापित करने की गोशना की है तो दोस्तों ये इसका सही आंसर एगा UAE ठीक है United Arab Emirates और इसका नाम क्या रखा जाएगा दोस्तों बिलकुल मुहमद बिन जायद University of Artificial Intelligence ठीक है इसका नाम क्या रखा जाएगा मुहमद बिन जायद University of Artificial Intelligence आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा नेक्स्ट हमारा कुशन आता है नीती आयोगद्वारा जारी भारत नव चार सुचकांक में कौन सा राज्य सिर्ष पर रहा है दोस्तों करनाटक रहा है पहले स्थान पर तो इसका सही आंसर ओप्शन भी रहेगा ठीक है पर्थम राज्य में करनाटक आता है और अगर इसे में बात करू केंसासित परदेशों में दिल्ली है तो यह भी आपका अदकने एक कई बार केंसासित परदेशों में भी यह पूछाता है कि कौन सा पहले स्थान पर है ठीक है दोस्तों नेक्स कोशन पे चलते हैं भारत और जापान के बीच सिसुन्य मेत्री अभ्यास किस राज्य में शुरू हुआ तो ये सिन्यू जो मेत्री अभ्यास है ये आपका हुआ है पस्चिम बंगाल में तो सही आंसर ओप्शन डी रहेगा दोस्तों कशन बंड़ ट्वन्टय हाली में 20 खाद्य दिवस कब मना जाता है तो 20 खाद्य दिवसlands दोस्तों 16 अक्टूबर को मना जाता है यैद ये ओप्शन डी असका सही आंसर एगा और यह दिवस विश्व खाद्य वे किर्सी संगठन के इस थापना दिवस के रूप में मना आ जाता है गई नेक्स्ट हमारा कोशन है पुष्टक गुड इकनोमिक्स फोर हार्ड टाइम्स के लेखा कौन है जोस्तों इसका सही आंसर एगा अभी जीत बनर जी यानि की ओप्शन डी इस राइट आंसर ठीक है और चलिए नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं नेक्स्ट कोशन हमारा आता है हाली में किसने नेशनल सिक्यूर्टी गार्ड का महानिर्देशक न्यूक्त किया गया है किसे नेशनल सिक्यूर्टी गार्ड यानि की एन्यस्ट का महानिर्देशक दूक्त किया गया है दोस्तों बिलकुर से ही आप लगा रहे है अनूप कुमार सिंग यानि की ओप्शन सी is the right answer और National Security Guard की जो स्थापना विजी दोस्तों यह उजी 1984 में मुख्यालने नहीं दिलने में ही है इसका भी तो यह आपको याद रखने है Q23 है Mind Master Winning License Prime Championship Live पुस्तक के लेखक कोन है इसका सही आंसर क्या रहेगा विशुनाथन आनंद ठीक है तो Option C आपका अंसर जा रहे है Very Good Next Question है कौन सा देश 2020 से बड़ी डिजिटल कमपनी पर वेब एक्सिस लग जाएगा लगाएगा या फिर आपका यह लग जाएगा तो यह है इटली तो इसका सही आंसर Option A रहेगा दोस्तों ठीक है और इसके अंतरकत जो है वो Facebook आजाएगा Google और Amazon जैसी कमपनी तीन परसेंट टेक्स लगाएगी तो यह आपका अदखना है Next हमारा Question है हाल ही में केंद्रिय कानून सचीव के रूप में किसे न्यूट किया गया है अनूप कुमार मेद्रित्ता इसका सही आंसर रहेगा यानि की Option D is the right answer बीसवी पसुधन जन्गर्ना की अनुसार किस राज्य में पसुधन की संक्या सरवदिक है गैज इसका सही आंसर रहने वाला है उत्तरपर्देश देश में पसुधन की जो कुल संक्या है दोस्तो वो कितनी है 535.78 मिलियन तो ये भी आप याद रख सकते है 535.78 मिलियन है ठीक है और उत्तरपर्देश में सरवदिक 60 यानि की सबस्यादा 67.8 मिलियन तो केवल उत्तरपर्देश में ये है ये आपका आद रखना है नेक्स वोशन है हाली में किस अंत्रिक्स एजन्सी ने पहली बार फिमेल स्पेस वोक का आउजन किया है तो ये तो नासा है और ये कुशन मैं आपको पहले भी कवर करा चुका हूँ ठीक है चलिए हाली में जारी वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर है तो भारत है इसमें 82 वे स्थान पर और पहले स्थान पर अमेरिका है नेक्स्ट हमारा कौशन है हाली में 20 महिला हाली में 20 महिला मुक्यबाजी चैंपेंसिब में मेरिकोम ने कौन सा पदक जीता है तो इसका सही आंसर हैगा ब्रोंज मैटल यानि की ओप्शन C is the right answer नेक्स्ट हमारा कौशन है हाली में ATP डबल रेंकिंग में Asia के नंबर वन खिलाडी कोन बने है तो दिवीज सरण इसका सही आंसर हैगा यानि की ओप्शन A is the right answer कौशन नंबर 31 है हाल ही में New World Health की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश सबसे धनी देश की सूची में सबसे उपर है दोसुस इसका सही आंसर हैगा नियोर्क यानि की ओप्शन A is the right answer नेक्स्ट हमारा कुशन है टेलीकॉम कमपनी भारतिय एर्टेल ने कौन सा कोलकता के बाद किस राज्य में अपनी 3G के नेटवर्क बंद किया है दिखे कोलकता में पहले बंद कर चुका है दूसरा राज्य कोन सा होगा जिसमें बंद कर दिया हर्याना तो अभी जो है एर्टेल ने कोलकता के बाद किस राज्य में बंद कर दिया दोस्तों हर्याना में यह आपका दखना है नेक्स्ट है हाल ही में न्यू वर्ल हेल्थ की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश सबसे धनी देश की सूची में सबसे उपर है अज़िंग यह तो हो चुका है अच्छे चले मैं यह बता देता हूँ इस दो न्योट पहले स्थान पर है अगर मैं यहाँ पर बात करूँ दोस्तों मुंबई की ठीक है कौन सा देश सबसे धनी देश की सूची में सबसे उपर है तो यहां पर तो बस यह देश है तो यह दो पहले पर हो चुका है ना ठीक है हाल ही में राहिस्थान हाई कोर्ट के मुख्य नयदिस कोन बने हैं गाइस इसका सही आंसर एगा इंदरजीत मोहंती यानि की ओप्षण ए इस दा राइट आंसर नेक्स हमारा कोशन है हाल ही में 59 रास्टिय ओपन एथलेटिक्स चेंपियंशिप में दूती चंद ने कौन सा मैडल जीता तो गोल्ड मैडल जीता है दोस्तों इसका सही आंसर एगा ओप्षण ए ठीक है कितनी मिटर की इस परदा में 100 मिटर की ठीक है तो यह याद रखना है नेक्स आता है हाल ही में दो दिवस्य राज्य उर्जा मेत्रियों का सम्मेलन किस राज्य में संपन हुआ यह आपका संपन हुआ है दोस्तों कहाँ पर बिलकुल कुजरात में तो इसका सही आंसर ओप्षण बी रहेगा ठीक है पर दोस्तों नेक्स हमारा कुशन है हाल ही में BCCI के अध्यक्स कोन बने है तो यह भी आप सभी को पता होगा सोरोगांगोली बने है तो रैट आंसर ही ओप्षण A नेक्स है हाल ही में किस संस्था ने प्राकर्तिक आपदाओं के दोरान फसे जिवित लोगों को पता लगाने के लिए एक सोप्टवेर बनाया है दोस्तों यह बनाया है IIT मदरास ने तो इसका सही आंसर ओप्षण C रहेगा ठीक है नेक्स हमारा कोशन है हाल ही में ओडर ओफ ग्रीन क्रेसेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है तो M.Wink के नायडू यानि कि हमारे जो उप्रास्ट पती है तो इसका सही आंसर क्या रहेगा अच्छा ओप्षण में नहीं दिया है बहुत अच्छे वही यह हमारा टाइपिंग वाला जो है बहुत जबरदस्त है जो मतलब आंसर है वो ओप्षण में नहीं दे गए M.Wink के नायडू आप याद रखेगा दोस्तों तो यह ओप्षण में नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ याद रखेगा चलि नेक्स कोशन वरज प्रहार किस दो देशों के बीच के एक्साइज है जिसका आयोजन सियेटल यानि की अमेरिका में हो रहा है तो यह भारत और अमेरिका का ही होगा ओवेसली बात है ओप्षण इसका सही उतर रहेगा दोस्तों ठीक है नेक्स्ट हमारा कोशन है हाल ही में मास्टर कार्ड इंडिया के नए CEO कौन बने है बिलकुल से दोस्तों विकास वर्मा बने है तो इसका सही आंसर ओप्षण देगा नेक्स्ट हमारा कोशन है हाल ही में BWF World Tour में अपना पहला किताब किसे ने जीता है इसका सही आंसर हैगा लक्षिय सेन ने यानिकी ओप्षिन ए इस दा स्वरी बी इस दा रेट आंसर नेक्स्ट हमारा कोशन है हाल ही में किस राज्जन ने लड़कियों के ससकती करण के लिए कन्या सिरी विश्विध्याले की स्थापना की कोशना की है दोस्तों इसका सही आंसर हैगा पस्चिम बंगाल यानिकी ओप्षिन सी इस दा राइट आंसर नेक्स्ट हमारा कोशन है हाली में दो घंटे की मैरेथन दोडने वाले पहले एथलिट कौन बन गए है बिल्कुल एल्यूड कीप चोंगे इसका सही आंसर हैगा यानिकी ओप्षिन सी इस दा राइट आंसर ठीक है गाईस चलिए